हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं daily current affairs 29 जुलाई 2022 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। गाइस, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ आपको daily current affairs के साथ साथ वीकली Current Affairs भी अवेलेबल होता रहेगा। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पहला है, प्रतिवर्ष विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस ये मनाया जाता है हमारा 27 जुलाई को। तो ऑप्शन बी हो गया हमारा इसका राइट आंसर। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट डे की अगर हम बात करें, 19 अप्रैल को लीवर डे, 4 फरवरी को कैंसर डे, 24 मार्च को टीबी डे, 1 दिसंबर को एड्स दिवस और 25 अप्रैल को मलेरिया दिवस ये मनाया जाता है। और जो हेपेटाइटिस है ये हमारा लीवर से संबंधित एक बीमारी होती है। लीवर इसमें खराब हो जाता है तो हेपेटाइटिस बी के कारण, जिसमें सबसे ज़्यादा खराब होता है हमारा हेपेटाइटिस बी। इसका वैक्सीनेशन भी होता है, तो वैक्सीनेशन होता है हेपेटाइटिस बी का टीकाकरण। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 27 सितंबर से 10 अक्टूबर 2022 तक 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका जो आयोजन किया जाएगा, इसका आयोजन किया जाएगा गुजरात में, ऑप्शन बी। और ये 36वें नंबर के हैं और इसमें 36 ही खेल शामिल किए जाएंगे। अब दो नए खेल शामिल हो रहे हैं, कौन-कौन से? एक तो हो रहा है मलखम्ब और दूसरा हो रहा है योग। तो 36वें नंबर का हो रहा है, 36 ही खेल होंगे जिसमें से दो नए हैं, मलखम्ब और योग। ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगला है हमारा 26 जुलाई 2022 को पद्मश्री डॉक्टर सुशोभन बंदोपाध्याय का निधन हो गया। वे क्या थे? तो ये एक डॉक्टर थे और ये एक रुपए वाले डॉक्टर के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस थे। ये बोलापुर पश्चिम बंगाल के थे और काफ़ी ज़्यादा फेमस डॉक्टर थे। इसके अलावा 1 दिसंबर को विधान चंद्र रॉय के याद में 1 जुलाई, हमारा 1 जुलाई को विधान चंद्र रॉय की याद में डॉक्टर डे भी मनाया जाता है। और इन्हीं के नाम पर जो एक पुरस्कार भी दिया जाता है, बी सी रॉय पुरस्कार, तो विधान चंद्र रॉय के नाम पर ही दिया जाता है। नेक्स्ट है अगला, आईसीसी महिला वर्ल्ड कप 2025 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो कौन सा देश कर रहा है इस बार? इस बार कर रहा है हमारा भारत, अपना ही देश कर रहा है। तो ऑप्शन ए इसका आंसर हो गया हमारा भारत। जबकि फीफा वर्ल्ड कप 2022 की कौन करेगा? कतर दोहा में होगी। और टी ट्वेंटी एशिया कप होगा यूएई में, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगला, चर्चा में रहे अत्याधुनिक स्वदेशी बख्तरबंद वाहन quick reaction fighting vehicle medium QREV का निर्माण किसने किया है? तो QREV का निर्माण किया है टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड। अब टाटा का नाम आया तो टाटा आईपीएल 2022 की स्पॉन्सर्स भी रही है। इसके अलावा जी सेट ट्वेंटी फोर भी जो था वो टाटा के ही जो इसको मिला है ठेका कि टाटा ही डी टू एच में अगर देखा जाए इसका यूज़ करेगी। और जी सेट ट्वेंटी फोर कोरू फ्रेंच गुयाना से छोड़ा गया था। इसके अलावा नई वाली संसद जो बन रही है उसका ठेका भी किसे मिला है? टाटा को मिला है। तो टाटा इस समय इंपॉर्टेंट है और टाटा ने ही अब ये हमारा वाहन बनाया है जो सेना को मिला है।
नेक्स्ट अगला, हाल ही में किस राज्य के पुलिस आयुक्त कार्यालय में स्मार्ट बीट सिस्टम का शुभारंभ किया गया? तो ये हरियाणा में किया गया। और हरियाणा में जो हरियाणा की पहली महिला पुलिस आयुक्त बनी है, पुलिस कमिश्नर भी हैं, वो है हमारी कला रामचंद्रन, उनका नाम भी आपको याद रखना है। इसके अलावा अभी हरियाणा में एक सूरजकुंड हस्तशिल्प मेला भी लगा था और भारत का पहला ग्रेन एटीएम भी हरियाणा में ही है। इसके अलावा बात करी जाए हरियाणा की तो बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना भी हरियाणा के पानीपत से ही शुरू की गई थी, ये भी बात आपको याद रखनी है। नेक्स्ट, बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारतीय दल का ध्वजवाहक कौन है? तो इसकी ध्वजवाहक है पीवी सिंधु। और नीरज चोपड़ा इस गेम में खेल नहीं पाएंगे, क्यों? क्योंकि उनके लग गई है चोट, तो इस कारण ये नीरज चोपड़ा नहीं खेल पाएंगे। और पीवी सिंधु को बर्मिंघम कॉमनवेल्थ में क्या बनाया गया है? ध्वजवाहक बनाया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य में प्रदेश का पहला, देश का तीसरा महिला वित्तीय संस्था स्थापित करने के लिए स्त्री निधि तेलंगाना के मध्य एक एमओयू हस्ताक्षर किए गए? तो ये राजस्थान ने हस्ताक्षर किए हैं तेलंगाना के साथ में, और ये महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा और महिलाओं को इसमें चालीस हज़ार रुपये तक का लोन भी प्रोवाइड होगा ताकि नारियों को बढ़ावा दिया जा सके। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने वर्ष 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का फैसला किया है? तो ये रशिया ने फैसला किया है, क्योंकि अभी तक आईएसएस अगर देखा जाए कंबाइंड संयुक्त रूप से सभी देशों का था, लेकिन अब रूस इससे अलग होने की रूस ने बात करी है, वो कह रहा है हम अपना एक अलग बनाएंगे। नेक्स्ट है अगला, हाल ही में किसे प्रतिष्ठित दूसरा वार्षिक I U C N W C P A international ranger award 2022 जीता है? तो ये ओरंग राष्ट्रीय उद्यान ने जीता है। और ओरंग राष्ट्रीय उद्यान जो है ये हमारा किस राज्य में है? तो आपको राज्य भी याद रखना है, ये है हमारा असम राज्य में। तो इसी ने हमारा I U C N W C A P A international ranger award 2022 जीता है। इसके अलावा साउथ बटन जो अंडमान निकोबार में, ये देश का सबसे छोटा नेशनल पार्क है। और अगर हम बात करें देश का सबसे बड़ा तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख है। तो ये भी आपको याद रखना है। और हमारा ये थे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और हमारी लास्ट वीडियो का सवाल है, चर्चा में रहा सकुराजिमा ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो ये जापान में स्थित है। और हमारा आज का सवाल, जुलाई 2022 में भारत ने अंतर्राष्ट्रीय महत्व के पांच नए आर्द्रभूमि स्थल शामिल किए हैं, तो अब रामसर स्थल कितने हो गए? तो इसका आंसर आपको देना है हमारे कमेंट बॉक्स में। साथ ही आज की PDF File आप हमारे telegram ग्रुप, Whatsapp Group और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys.